अब तक आपने आगी मात्रा को लिखना सीखा थी लेकिन अब मैं आपको काजल या आगी मात्रा पढ़ाने जा रही हुए काजल माता का कहना माा है इसमें आगी माता पढ़ते वे हमें आ मुझ कुलेगा या कहां कहां हमारा मुझ खुल रहा है का मा ता का ना मा इन चुछाँ पर जहां मुझ होता है महां आ की मात्रा होती है अब आगे शुक करते है पाथ शाला जाकर पढ़ पाथ शाला जाकर पढ़ इसमें पा में मुखुला शा में मुखुला जा में मुखुला इसी तरह से हट मत कर अपना काम कर इसमें ना में मुखुला अपना काम कर समझदार समझदार बन अपना काम कर इसमें दा में मुखुला अपना काम काम में का में मुखुला इसी तरह अब घर वापस जा इसमें वा वा पे आ मुखुला अब हम आगे बढ़ते हैं चाता इधर ला इसमें छा में मुखुला छा और ता छा ता इसी तरह ऐसे गाजर टमाटर उधर रख इसमें आप गा में मुखुला मा में मुखुला भाई का कहना मान इसमें भा भा में मुखुला भाई का मुखुला नाना और मामा क्या लाए इसमें ना में मुखुला फिर ना में मुखुला मा में मुखुला और मा में मुखुला आ, बाजा, माला, और कार, इसमें बा में मुझ खुला, जा, मा, ला, कार, लाए, जहां मुझ खुलेगा, वहां हमारी आ की मात्रा ही होती है शर्बत, ला, ला में मुझ खुला है, शर्बत, ला, अब बच्चों मैं आप से कुछ प्रश्नी पूस्ती हूँ काजल को किसका पहना मानना है, बताइए हंजी, आपने सही जवाब दिया, काजल को माता कहना मानना है काजल घर पर क्या करती है, हंजी, सहायता काजल को कहा जाना है, पाठ शाला, हंजी, बिल्कुल सही जवाब दिया, आपने नाना और मामा क्या लाए, बिल्कुल सही, बाजा, माना, रियता, बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, तो आप हमारी यूट्यूब पर जा करके, आप शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, कमेंट्स कर सकते हैं कर सकते हैं, कमेंट्स कर दिल्कुल सही जवाब अट्मगें, बा कर सकते हैं, बादे हैं, कमें बाब आपको मेरी यूबाने